क्या खोब लिखा है एक पती ने अपनी पत्नी के लिए वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ मैं हमेशा से पती पत्नी के बीच के वीडियो बना कर लाता रहता हूँ और आगे भी लाता रहूँगा मैं बस आपसे इतना कहना चाहूंगा कि मुझे भी आपके प्यार और सपोर्ट की जरूरत है क्योंकि ऐसे वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और बहुत सोचना पड़ता है तो बने रहे ये वीडियो में अन्त तक पसंद आए तो लाइक करना मत भूलना और अभी तक मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को जरूर प्रेस करना क्योंकि आगे से मेरा कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो जाए तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों मेरी प्रिय अरधांगे नी मैं जानता हूँ कि तुम्हें मेरी सक्त जरूरत है हर पल हर दिन लेकिन ऐसा नहीं है कि मुझे तुमारी जरूरत नहीं है तुमारी याद और तुमारा एहसास जहां भी जाता हूँ अपने साथ ले जाता हूँ काम पर जाना समय पर घर ना आना और तुम्हारे लिए समय ना निकाल पाना ये सब मेरी मजबूरी नहीं है बलकि मेरी जिम्मेदारी है जो मैं अपने परिवार के लिए दिलो जान से निभाता हूँ जिस तरह तुम अच्छी पत्नी बन कर रहती हो ठीक उसी तरह मैं भी एक अच्छा पती बन कर रहने की हमेशा कोशिश करता हूँ मुझे अच्छी तरह पता है तुम्हें मुझसे कितनी उम्मीदे है लेकिन मुझ पर विश्वास रखना मैं तुमारी हर उम्मीद पर खरा उत्रूंगा कभी किसी की बातों में मताना कुछ भी तकलिफ हो तो सीधा मुझे बताना मेरे परिवार को अपना परिवार समझने की कौशिश करना घुल मिलकर रहने की कौशिश करना ताकि मेरे परिवार से जो तुम चाती हो वो खुशी पा सको मैं तुमें हर वो खुशी देना चाता हूँ जो तुमने सपनों में देखा है और मैंने तुझ में मुझे पता है तुम्हें प्यार समय और समर्पन चाहिए मैं वो सब कुछ दूँगा लेकिन मुझे तुमारा साथ चाहिए मैं नहीं कहता कि मैं तुम्हें इस जहां की सारी खुशिया लाकर दूँगा लेकिन जो कुछ भी दूँगा खुशिशे दूँगा मैं तुम्हें हमेशा फ्री माइन देखना चाता हूँ, तर्टी माइन नहीं आपस की छोटी मुटी बात पड़ोसियों को मत बताना क्योंकि वो सुनेंगे तो रो रो कर, लेकिन दूसरों को बताएंगे हस हस कर ना तुम बड़ी हो, ना मैं बड़ा हो, बस हमारा जो रिष्टा है वो ही बड़ा हो ताकि दुनिया वाले देख सके और पती-पत्नी के रिष्टे की कदर करे लोग मुझे भले ही जोरू का गुलाम कहे, लेकिन मैं तुमारी छोटी-छोटी हर खुशियों का ध्यान रखूंगा और मेरे पती होने का पूरा फर्ज निभाऊंगा क्योंकि मुझे पता है, अगर यह रिष्टा ना होता, तो ना तुम होते और ना ही मैं होता सब जानवरों की तर एक दूसरे को नोच रहे होते, ना जीने का धंग होता, ना ही कोई किसी के संग होता इसलिए शुक्र गुजार हूं में उस रब का, जिसने इतना अच्छा जहां बनाया, और इस जहां में पती-पत्नी का रिष्टा बनाया तो दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो शेयर करना मत भूलना, आप पे अपना फर्ज जरूर निभाना, तब तक के लिए अपना खयाल रखे और अपना रिष्टा बनाये रखे, धन्यवाद